सो गाइस अभी आपको चार्ट के ऊपर दिख रहा होगा कि बहुत जगह मैंने यहाँ पे देखो सेटअप सेटअप लिखा हुआ आ रहा है। तो ये क्या मैंने ये मैनुअली करा है? नहीं, ये मैंने मैनुअली नहीं करा है, मैंने इसके लिए एक इंडिकेटर बनाया है। तो मैं आपको एक बार इस ये इंडिकेटर दिखा देता हूँ कि जब भी मेरा ये सेटअप बनता है तो ये अपने आप चार्ट के ऊपर निकलेगा। जैसे ही मैंने इसको ऑफ करा, ये देखो सारा यहाँ से बंद हो गया, और जिसको जैसे ही मैंने ऑन करूँगा ये अपने आप चार्ट के ऊपर आ जाएगा। और ये जब भी मेरा सेटअप बनेगा उसके बेसिस पर मैंने इसको कस्टमाइज़ करके रखा है। तो आप अपना खुद का एक इंडिकेटर कैसे बना सकते हो आपका जो भी स्ट्रैटेजी है उसके ऊपर। इससे पहले मैंने सेम इसी चीज़ के ऊपर एक साल पहले ऑलमोस्ट आठ महीने या दस महीने पहले मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जिस पर अगर आप व्यूज़ देखोगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट जाकर के चौबीस हज़ार के आसपास व्यूज़ हैं, और लाइक देखोगे तो थ्री नाइन्टी प्लस जाकर के लाइक है। तो अभी उस टाइम पे होता क्या था कि ये बहुत ईजिली बन जाता था, लेकिन अभी अगर कंटिन्यू मतलब करेंटली देखोगे तो ये अभी बनाने में बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है, और इसमें बहुत लोगों ने कमेंट करके भी बोला है कि उनको इशू आ रहा है। तो इस वीडियो में मैं इसका आपको पूरा ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ कैसे आप इसको कंप्लीटली फिक्स कर सकते हो, कैसे आप अपना खुद का एक इंडिकेटर बना सकते हो। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अभी तक आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा तो आप ज्वाइन कर लो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस यहाँ पे पे करने का जरूरत नहीं है। मैं आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट फ्री, मेरा कोई भी चैनल यहाँ पे कोई भी कोर्स नहीं है, पेड कोर्स नहीं है, या फिर मेरा कोई भी दूसरा चैनल नहीं है जहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि आप ये कोर्स खरीद लो या फिर पेड चैनल में जाकर के ज्वाइन हो जाओ। ये मैं आपके लिए कंप्लीटली लर्निंग के लिए ये सारा कुछ यहाँ पे चार्ट यहाँ पे डालते रहता हूँ, तो जाकर के आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीख पाओ, सारा कुछ समझ पाओ। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, free of cost hundred percent free है, जाकर के फ्री में ज्वाइन कर लो। अभी हम लोग चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे आप अपना खुद का एक इंडिकेटर बना सकते हैं। तो गाइस प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल दबा देना और कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा, या फिर अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके बताना, मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाता हूँ या फिर ट्राई करूँगा कि आपके जितना भी डाउट हो उसको क्लियर करने का। तो चलो हम लोग वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे कोई भी कोडिंग लैंग्वेज का नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है, कंपलसरी कुछ भी नहीं है। आपको एक बेसिक सा इंग्लिश या फिर हिंदी आना चाहिए। तो इन सभी चीज़ के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ChatGPT पे चलते हैं। तो ChatGPT पे आपको सबसे पहले जाना है, आपको अपने वेब पे ChatGPT खोल लेना है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक सिंपल सा प्रॉम्प्ट डालना है। अब बेसिकली प्रॉम्प्ट होता क्या है, तो प्रॉम्प्ट कुछ नहीं होता है, यहाँ पे जो आप मैसेज लिखोगे जिसके बेसिस पे आपको आउटपुट मिलेगा उसे हम लोग प्रॉम्प्ट बोलते हैं। तो हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं, अगर मान लो कि आपको कोई भी स्ट्रेटजी है, फॉर एग्जाम्पल मेरा अभी एक स्ट्रेटजी है जिसपे मैं यहाँ पे देखना चाहता हूँ कि मैं इंगल्फिंग कैंडल को मैं यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ। इंगल्फिंग कैंडल कैंडल वाला जाकर के मैं स्ट्रेटजी को यहाँ पे जाकर के बनाना चाहता हूँ। तो उस पर उस पर कंडीशन क्या होता है, यहाँ पे देखो एक ऐसा कैंडल, दूसरा कैंडल इसको पूरा का पूरा इंगल्फ कर लेगा, ठीक है। तो पहला कैंडल का जो लो है, लो पॉइंट आपको ये वाला पहला कैंडल का लो और ये पहला कैंडल का हाई को ये दोनों जाकर के यहाँ पे इंगल्फ कर लेगा। तो यहाँ से आपको आउटपुट कैसे लिखना है, यहाँ पे जाकर के जो प्रॉम्प्ट आप लिखोगे उसको आपको कैसे लिखना है, उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे लिखना है कुछ स्टार्टिंग का चीज़ है। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे जो आप ChatGPT के अंदर कुछ भी डालते हो तो वो एक पाइन एडिटर के अंदर आता है। पाइन एडिटर के अंदर ही आप जाकर के आप अपना कोड यहाँ पे लिख सकते हो, तो सारा का सारा कोड यहीं पे पेस्ट होगा और उसके बाद ये चार्ट के ऊपर यहाँ पे ऊपर चार्ट के ऊपर आ जाएगा। तो चलो हम सबसे पहले यहाँ पे कोड लिखते हैं कि कैसे हमको इस वाले स्ट्रेटजी के लिए कोड लिखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखना है क्रिएट अ पाइन, तो क्रिएट का ई छूट गया, sorry, create a pine script to. अब देखो यहाँ पे दो तरीके का हो सकता है, एक अगर आपको इंडिकेटर बनाना है तो आप इंडिकेटर भी यहाँ पे लिख सकते हो, दूसरा अगर आपको कोई चीज़ हाईलाइट कराना है तो बेसिकली मुझे अभी हाईलाइट कराना है कि मेरे पास सेटअप है तो मैं उसको हाईलाइट कराना है। Create a pine script to highlight, highlight लिख दिया। उसके बाद टू कैंडल स्टिक। सो गाइस अभी अगर आपको चार्ट के ऊपर देखोगे तो मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा प्रॉम्प्ट लिख दिया है। अब मैंने क्या लिखा है, create a pine script to highlight two candlestick pattern in which the high of the second candle. मतलब मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ कि यहाँ पे दो कैंडल स्टिक है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ये वाला है, इसको फर्स्ट मानते हैं, दूसरा जो ये वाला है ये सेकंड। तो दूसरा कैंडल का जो हाई होने वाला है वो पहले कैंडल से हाई हायर होना चाहिए। अगर ये हाई है तो ये हायर हाई हो जाएगा। और यहाँ पे लिखा है मैंने उसके बाद जाकर के is higher than the first candle and the low, ठीक है, low of the second candle is lower than the first candle. मतलब फर्स्ट कैंडल का अगर ये लो है तो दूसरा ये लोअर लोअर होगा, ठीक है। तो इसके नीचे और इसके हाई के ऊपर बनेगा। मैंने सिंपली ये प्रॉम्प्ट जा करके यहाँ पे डाला। अब यहाँ पे सिंपली हमें उसके बाद मैंने डाला है कि इसको एरर फ्री बनाना, ठीक है। अब मुझे सिंपली यहाँ पे जाकर के इंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप इंटर प्रेस करोगे तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे कोड लिख करके आ जाएगा। हो सकता है ये अगर फर्स्ट टाइम आप ट्राई कर रहे हो तो ये कोड में एरर भी आ सकता है, तो प्लीज़ इस चीज़ के लिए अभी आप वेट करो, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको उसको फिक्स करना है। तो लेट्स होप कि इस बार में फर्स्ट टाइम में ही ये काम कर जाए। तो हम लोग यहाँ पे कॉपी कोड को कोड को कॉपी कर लेते हैं। देन उसके बाद हम लोग वापस से यहाँ पे आ जाते हैं अपने tradingview के ऊपर। यहाँ पे आपको पाइन पाइन एडिटर जो आपको नीचे यहाँ पे दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे पूरा का पूरा एक वर्कफ्लो खुल जाएगा, जो वर्क स्पेस आपका खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करके कंट्रोल ए दबाना है एंड उसके बाद बैक स्पेस से डिलीट करना है। तो यहाँ पे जो भी चीज़ रहेगा वो आपको यहाँ पे डिलीट करना है और आपको कंट्रोल वी दबा करके अभी जो आपने कोड डाला उसे पेस्ट करना है। अभी हम लोग यहाँ पे अपडेट ऑन चार्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आएगा, जैसे यहाँ पे देखोगे तो मेरा पहले से ये लगा हुआ था, तो अभी देखोगे तो ये यहाँ पे सेटअप अगर मैं आपको वापस से ये करके दिखाऊँ ये स्टेप, तो अभी देखो जैसे मैंने इसको पहले अगर कोई भी इंडिकेटर होगा तो प्लीज़ उस इंडिकेटर को आप हटा लेना है एक बार के लिए। देन अभी देखो यहाँ पे ऐड टू चार्ट का आपका जो ऑप्शन आएगा वो ऐड टू चार्ट का आएगा। आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है एंड देन देखो यहाँ पे ये पूरा का आ गया। तो मैंने मेरा जो कंडीशन था उस कंडीशन को ये फुलफिल करते हुए आ गया। अगर मैं एक एग्जांपल लेकर के आपको यहाँ पे समझाऊँ तो देखोगे तो यहाँ पे एक बड़ा सा एक रेड कैंडल मिला है आपको, ठीक है। तो ये जो रेड कैंडल का देखो ये हाई है, वो पिछले कैंडल से हायर हाई है और जो इसका लो है दूसरे कैंडल से यहाँ पे लो पे है। तो ये वैलिडेट कर रहा है और ये आपको मोस्ट ऑफ टाइम अगर आप प्रॉम्प्ट अच्छे से डाल रहे हो तो ये hundred percent of the time अच्छे से काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे भी देखोगे तो सेम ही जाकर के सेटअप मिला आपको, यहाँ पे भी सेम ये चीज़ आपको इसको फॉलो कर रहा है और उसके साथ साथ ये हाईलाइट कर रहा है। अगर आपको इसके सेटिंग को चेंज करना है तो आप उस सेटिंग को भी चेंज कर सकते हो। सेटिंग को चेंज करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके सेटिंग को चेंज कर लेना है, ठीक है। तो आपको जैसा भी सेटिंग चाहिए वैसा कर सकते हो। होप आपको ये वीडियो समझ में आएगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी इंडिकेटर आपको बनाना हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys, thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।